हे एवरीवन, आज मैं बनाने जा रही हूँ Pav bhaji. पहले आप सब बताइए कैसे हैं आप सब। देखिए, आज मैं Pav bhaji बनाने जा रही हूँ। आप भी Pav bhaji मेरे जैसे बना सकते हैं। मैं सबसे पहले सारी सब्जियाँ कट करके ले आई हूँ, जिसमें मैंने लौकी, सीताफल, फूलगोभी, आलू, गाजर ये सब लिया है। उसके साथ मैंने सबको वॉश कर लिया है अच्छे से। अभी मैं इन सब वेजिटेबल्स को कुकर में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। मैंने सबसे पहले इसमें वन स्पून हल्दी पाउडर लिया है। उसके बाद मैं इसमें नमक पाउडर, नमक डालने वाली हूँ। उसके बाद मैंने इसमें वन कप वाटर डाला है। वाटर डालकर इस पर कुकर कुकर की लीड लगाकर मैंने इसमें फोर विसल लगाए हैं सिम गैस के ऊपर। आप भी वैसे ही लगा लीजिए। फिर उसके बाद जब इसमें विसल आ जाए और इसका पूरा प्रेशर आउट हो जाए, तब आप इसको ओपन करिए। देखिए, मैं अभी विसल लगाने के लिए इसका लीड लगा चुकी हूँ, आप भी लगा लीजिए वैसे ही। मैंने देखो गैस को भी सिम कर दिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे मटर लिए हैं फिफ्टी ग्राम्स और मैंने टू बड़े आकार के दो टमाटर लिए हैं। आप भी वैसे लीजिए। फिफ्टी ग्राम मैंने इसमें पनीर लिया है, वन शिमला मिर्च, धनिया पत्ता, सब कुछ लिया है। उसके बाद मैंने मैंने कढ़ाई ली, उसमें मैंने घी डाला। घी डालकर मैंने उसमें हींग पाउडर और जीरा डाला है। जी हींग से पेट सही रहता है। फिर मैंने दोनों टमाटर इसमें कट करके डाल दिए हैं। अब हम इसको फ्राई करेंगे जब तक ये अच्छे से घुल नहीं जाएँगे। साथ में हम मटर भी डाल देंगे क्योंकि मैंने फ्रेश मटर लिया था। फ्रेश मटर अभी मौसम के हिसाब से बहुत अच्छा आ रहा है तो वो बहुत जल्दी गल जाता है। तो मैं इसको भी लीड लगा के पकने के लिए छोड़ दूँगी फाइव टू टेन मिनट्स के लिए, और बीच बीच में इसको चलाती रहूँगी। आप भी वैसे ही चलाइए, नहीं तो हमारा ना क्या है टमाटर लग जाएगा। अभी मेरा प्रेशर आउट हो गया है तो मैं इसमें मैश कर लूँगी मैशर से। देखिए इधर मैं ये भी साथ साथ चेक कर रही हूँ कि मेरा कितना हुआ है ये काम, वो चल रहा है अभी मेरा धीरे धीरे, वो भी मैंने सिम गैस करके छोड़ रखा है। देखिए मैं इसको बार बार चला के देख रही हूँ, हिलाती रहूँगी साथ में ये जाई से ये लग ना जाए। उसके बाद ये रेडी हो गया है। मैंने इसमें शिमला मिर्च डाल दिया है, जो मैंने एक शिमला मिर्च मीडियम आकार का काट के रखा हुआ था। ये देखिए मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है अभी इसमें, और फिर मैंने एम डी एच का इसमें बाद में मैं डालूँगी इसमें Pav bhaji मसाला। अभी मैं ना इधर ये मेरी सब्ज़ी बहुत अच्छे से रेडी हो गई थी गल कर तो मैंने इसको मैश कर लिया है मैशर की हेल्प से। तब तक वो उधर साइड में मेरा काम चलता रहेगा, वो सारी सब्ज़ियाँ उसमें पकती रहेंगी धीमी आंच पर। अब ये मेरा रेडी हो गया है, मैंने इसको मैश करके रेडी कर लिया है। अभी इधर मैं देख रही हूँ कि मेरी शिमला मिर्च, मटर एट्टी परसेंट सॉफ्ट हो चुकी हैं तो अभी मैं इसको अच्छे से हिला रही हूँ। अभी मुझे ये बिल्कुल रेडी लग रही हैं तो मैं इसमें भाजी जो मैंने मैश करके रखी हुई थी डालूँगी। साथ में मैंने पहले Pav bhaji मसाला इसमें ऐड कर दिया है, जो लगभग एक से डेढ़ चम्मच है। अभी मैं इसमें Pav bhaji के लिए भाजी मिक्स कर रही हूँ। जब मेरी भाजी रेडी हो जाएगी ना तो उस वो बहुत मतलब देखने में अच्छी लगेगी। आप कलर के लिए चाहो तो उसमें एक चुकंदर भी डाल सकते हो, बीट रूट मेरे पास नहीं था आज, मैंने बिना बीट रूट के बनाया, अदरवाइज़ इसका कलर और भी अच्छा आ जाता। अभी देख रहे हो आप मेरी भाजी का कलर कितना प्यारा आ गया है। आप भी वैसे ही ट्राई कीजिए। अभी मैं इसको लीड लगा के फाइव मिनट्स के लिए छोड़ दूँगी सिम गैस पर। देखिए कितना सुंदर लग रहा है वो देखने में, मन कर रहा है इसको अभी खा लो। आप भी ट्राई करना, ट्राई करके फिर मुझे बताना कि कैसा लगा आपको। फिर मेरा ये रेडी हुआ तो मैंने इसमें जो पनीर कट करके रखा हुआ था वो भी मैंने इसमें मिक्स कर दिया है। उसके बाद मैं इसको मिक्स करके छोड़ूँगी फाइव मिनट्स के लिए, ताकि ना जो पनीर है वो अच्छे से सारे मसाले ऑब्ज़र्व करने की ट्राई करे, क्योंकि पनीर ना बहुत जल्दी से किसी भी मसाले को ऑब्ज़र्व नहीं करता है। तो देखिए मैंने इसको लीड लगा के फाइव मिनट्स के लिए फिर से छोड़ दिया है। अभी मुझको ना थोड़ा कलर का ना लग रहा था तो मैंने ना घी में कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लेके उसको गर्म करके इसमें मिक्स किया है। उसके बाद मैं इसमें धनिया पत्ता और ये ना मैंने दिख, जो अभी दिखा रही हूँ ये फोर क्यूब्स मैंने बटर के मिक्स किए। ये मेरे घर का खुद का बटर है जो मैं इसको ऐसे रेडी करके रखती हूँ। देखिए फिर मैंने इसमें थोड़ा धनिया पत्ता भी डाल दिया है, क्योंकि मेरे बच्चे मिर्च नहीं खाते इसलिए मैं मिर्च कम रखती हूँ। आप इसमें चाहो तो दो से तीन हरी मिर्च भी काट कर डाल सकते हो। देखिए अभी ये मिक्स कर रही हूँ मैं इसको, फिर मैं पाँच मिनट के लिए लीड लगा के छोड़ दूँगी ताकि ये अच्छे से रेडी हो जाए। ये देखिए मैंने इसको छोड़ दिया था फाइव मिनट्स के लिए। अभी मेरी भाजी ऑलमोस्ट रेडी है। अभी हम इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे हॉट पॉट के अंदर।
देखिए, अभी मैं हॉट पॉट में इसको ट्रांसफ़र कर रही हूँ। फिर आप इसको भाजी के साथ गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। मैंने आज अपने बच्चों को ब्रेकफास्ट में Pav bhaji बनाकर खिलाई थी। आप भी बनाइए, अपने बच्चों को खिलाइए, फैमिली में सबको खिलाइए और मुझे अपने कमेंट में बताइए कि कैसा लगा। मेरे चैनल को ना सब सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं आपको और भी अच्छी अच्छी रेसिपी शेयर कर सकूँ। यहाँ पर मैं पाव को सेकने की प्रिपरेशन कर रही हूँ। देखिए, मैंने ना उसमें थोड़ा सा भाजी डाल लिया है। भाजी के साथ मैंने उसमें थोड़ा कश्मीरी मिर्च पाउडर डाला है और मैंने ना वन क्यूब इसमें बटर लगा लिया है ताकि ना मेरे पाव सेक कर उनका कलर बहुत अच्छा लगे। जैसे बाहर के पाव होते ना, बिल्कुल जस्ट वैसे ही। आप भी वैसे कर, करने की कोशिश कीजिए। तो ना जो मेरा पाव है ना, वो मैंने आटे वाला पाव लिया है क्योंकि वो हेल्थ के लिए भी थोड़ा अच्छा होता है और घर पे बनाया हुआ ना ये Pav bhaji बच्चों को बहुत पसंद आता है। तो देखिए अभी मेरा ना पाव सेक कर रेडी हो गए हैं। तो मैं ना अभी अपने बच्चों को ये सर्व करने वाली हूँ। तो आप जैसे मैंने सर्व किया है ना, आप वैसे सर्व कर सकते हैं। चाहे तो आप इसमें कुछ और भी ऐड कर सकते हैं। आप नींबू भी इसमें डाल सकते हैं, उससे और भी अच्छा टेस्ट आता है। अभी ना ये बिल्कुल रेडी हो गया है। तो आप भी ऐसे बनाइए, खाइए और मुझसे अपने शेयर कीजिए कि आपको कैसा।